बासकेंग शार्क वरसेस बेल शार्क बासकेंग शार्क का सैंटिफिक नेम सिर्थ। तोरลियनय proven ahh मैक्सिमस एंटिव यह चार्क यह शार्कual पानी मीं धीमी हित्थी से तहती है कि ऐद्जार्क एक फिल्टर फीडिन शार्क है बास्किंग शार्क आम दोड़ पर ग्रेश ब्राउन कलर की होती है बास्किंग शार्क की लेंड छे से आट मीटर की हो सकती है इनका वजन पाँच हजार दूसो किलो ग्राम तक हो सकता है साइंटिस्ट के अनुसार इनका एवरेज लाइज लाइज स्पेंड पचास साल का होता है बास्किंग शार्क सरदी के समय पानी के घराईयों में जाना पसंद करती है पर इसमाद यहां रखना होता है कि वहाँ पे ग्रेट वाइज शार्क और किलो वेल नहीं है है तो नहीं क्योंकि वो उपना खाना समझके खा जाते हैं बास्किंग शार्क के पास कुल पंज्रा सो दाथ होते हैं और यह दाथ छोटे छोटे साइज में बने होते हैं यह इन चीजों को खाना पसंद करती है बास्किंग शार्क जब अपना मुझ खुलते हैं तो उनका मुझ तीन फीट तक चोड़ा हो जाता है क्या हुआ है तो चलिए अब उन बात कर रहते हैं वेल शार्क की वेल शार्क का साइंटिफिक नेम प्रिंगर्टों टाइम पस है यह शार्क पानी ना बड़ी धीमेगती से चलती है इन शार्क को विल्टर फीडिम कार्पेट शार भी बोला जाता है क्योंकि अपने खाने को फिल्टर करके खाते हैं वेल शार्क के मूँके अंदर तीन सोट आफ टैनी टीट्स होते हैं और इसके मूँके अंदर बीस फिल्टर भाइब भी होते हैं वेल शार्क के लेंद पाच पाच मेंटर से देस मीटर की हो सकती है इनका बज़न 19,000 किलो ग्राउन तक हो सकता है और इनकी जीने के शुमता साथ से लेकर सौ साल की होती है वेल शार्क ट्रॉपिक कोशन में पाए जाते हैं वेल शार्क का हैड फ्लैट होता है और इनकी आइस फ्रेंट कॉर्णर में होती है वेल शार्क मचलियों के अंडे, छोटे क्रिल्स और छोटे मचलियां खाना पसंद करते हैं वेल शार्क ब्लूं, ग्रे या ब्राउन कलर के होती है वेल शार्क के इस रिलेशन यूमन के साथ अच्छे है